इस फिल्म की कहानी एक ऐसे बच्चे पर आधारित है जिसका नाग हमेशा बिल में घुसने के लिए फड़फड़ाता रहता है। तो क्या वो बिल में घुस पाएगा और अपने जहर की पिचकारी छोड़ पाएगा? तो देखिए आज का ये वीडियो। मूवी का नाम है what every French woman wants. Movie की शुरुआत में 16 साल के लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है रोजर, लेकिन कारनामे ऐसे कि जॉनी सिंस भी फेल हो जाए। रोजर समर वेकेशन में घर आ रहा होता है, उसको लेने के लिए उसकी माँ उसकी मेड बबीता को भेजती है। वो एक घोड़े गाड़ी में आ रहे थे। घोड़े की चाल के साथ साथ बबीता के पपीते भी उछल रहे थे। पपीते उछलते देख रोजर का काला नाग जाग उठा, जैसे उसने कोई नागमणि देख ली हो। मिस बबीता भी इस बात को नोटिस कर लेती है, लेकिन वो हंसकर बात को टाल देती है। फिर वह घर पहुंच जाते हैं और उसकी माँ उसका welcome करने बाहर आ जाती है। उसकी माँ की नज़र उसके नीचे पेंट पे जाती है, जहां पर बबीता के पपीते देखने से उसका नल लीकेज हो जाता है और जैसे दूध को गर्म करने पर मलाई छोड़ देता है, वैसे ही रोजर भी गर्म होकर मलाई छोड़ देता है। फिर उसकी मासी रोजर को डिफेंड करती है कि ऐसी उम्र में अक्सर नल लीकेज हो जाता है। मूवी के अगले सीन में रोजर की छोटी बहन दिखाई जाती है जिसका नाम होता है बर्था। बर्था रोजर को जंगल में घुमाने के लिए ले जाती है, जहां पे रोजर की मुलाकात मिस बबीता से होती है। बबीता को अचानक से जोर की लग जाती है और वो रोजर के सामने ही खड़े खड़े अपना टैंक खाली करने लग जाती है। ये देखकर रोजर वहां से चला जाता है। कुछ दूर चलने के बाद में वो एक जगह ठोकर खाकर गिर जाता है। गिरने के बाद उसे किसी लड़की के हंसने की आवाज़ आती है। तभी अचानक वो देखता है कि किसी खोपचे में उसके घर की एक मेड का किसी अनजान मर्द के साथ में मलाई और रबड़ी का आदान प्रदान चल रहा होता है। मेड की नज़र रोजर पे पड़ती है और वो हंसने लग जाती है। रोजर घबराकर घर की तरफ भाग जाता है। रात को रोजर डिनर के टाइम अपनी मेड को ताड़ता रहता है। उसकी माँ इस बात के लिए उसको दो से तीन बार डांट देती है। डिनर के बाद रोजर कमरे में सोने के लिए चला जाता है। तभी उसको कमरे के बाहर कुछ अजीब सी आवाज़ आती है। जैसे ही वो घर के बाहर आता है उसकी फटके हाथ में आ जाती है। वो देखता है कि उसकी घर की ही मेड एक रूम से आधी बाहर झुकी खड़ी है और अंदर रूम से ही कोई उसका डपली वाला उसकी डपली बजा रहा था। जल्दी से खुदाई खत्म कर मेड हेलन वहां से चली जाती है। रिचर्ड ये सब देखकर अपने रूम में चला जाता है। रूम में उसकी छोटी बहन बर्ता रहती है, जो पहले से ही वहां पर छुपी हुई होती है। फिर बर्ता उसको अपनी मासी मार्गरेट के बारे में बताती है कि अभी तक उसकी तिजोरी का ताला किसी ने नहीं खोला। तो रोजर उससे पूछता है कि तुझे कैसे पता? तब बर्ता बताती है कि उसकी अपनी मेड हेलन ने बताया है। फिर बर्ता रोजर को तालाब के पास घुमाने ले जाती है, जहाँ पर सारी मेड इकट्ठा होकर अपने राज उगलती है। तालाब के दूसरी तरफ घर के ही नौकर मेड को देखकर रुक जाते हैं और उनके सामने ही अपना हथियार निकालकर टंकी खाली करने लग जाती है। ये देखकर मेड भी एक्साइटेड हो जाती है और वो भी खड़ी होकर अपनी तिजोरी दिखा देती है। अगले सीन में रोजर की बड़ी बहन एलिसा को अपने फियोन्से के साथ में दिखाया जाता है। एलिसा सभी लोगों से गले मिलती है सिवाय रोजर के। रोजर को इस बात का बुरा लग जाता है। बर्ता ये सब देख लेती है और रोजर का मन हल्का करने के लिए चर्च पे ले जाती है। वहां वे अपनी मासी मार्गरेट को देखते हैं।
जो कुछ कन्फेस करने आई थी वो पादरी को कन्फेस करती है कि रोजर को इमेजिन करके वो अपनी हवस बुझाती है और ये सारी बातें रोजर सुन रहा होता है। तभी अचानक से रोजर छत से गिर जाता है और उनके सामने ही गिरता है। रोजर का भांडा यहाँ पे फूट जाता है। इसके बाद पादरी और मार्गरेट रोजर की माँ को ये सब बता देते हैं। फिर सब मिलकर उसको सजा देते हैं और सजा के तौर पर उसके पिछवाड़े पर दस फटके मारे जाते हैं, जिसकी वजह से उसका पिछवाड़ा फटके हाथ में आ जाता है। रात को रोजर पलंग पर उल्टा सो रहा होता है। अब उल्टा क्यों सो रहा है ये तो आप समझ गए होंगे। तभी उसको कमरे के बाहर फिर से बर्तन की आवाज़ आती है और वो फिर बाहर झांकता तो देखता है कि फिर से मेड हेलन की कोई और बज्जी ले रहा होता है। रोजर के साथ यहाँ पे मिस्टर फ्रैंक भी ये नज़ारा देख रहे होते हैं। रोजर फिर ऊपर फ्रैंक के रूम में जाता है। वहाँ उसको फ्रैंक अपने हाथ पेंट में डाले हुए हेडपंप चलाते हुए दिखते हैं, जो कि किसी दूरबीन से दो आत्माओं का मिलन देख रहे थे। रोजर को देखकर वो घबराकर भाग जाते हैं। फिर रोजर दूरबीन से देखता है तो दूर गार्डन में चाँद की रोशनी में नाग नागिन एक दूसरे से लिपटे हुए दिखाई देते हैं और चरम सुख का आनंद ले रहे होते हैं। वहाँ से रोजर अपने कमरे की ओर जा रहा होता है तो अपने माँ के कमरे से कुछ आवाजें आ रही होती है। वो की होल से झांकता है। तभी एलिसा का फियांसे वहाँ पे आ जाता है और उसको देख लेता है। रोजर उसके सामने गिड़गिड़ाता है और किसी को ना बताने के लिए बोलता है। फिर एलिसा का फियांसे रोजर से अपनी कार साफ करवाता है। अगले सीन में रोजर घोड़े के अस्तबल में छिपकर अश्लील नोबल पढ़ रहा होता है और अपने हेडपंप चला रहा होता है। तभी वहां पे घर का एक नौकर आ जाता है। रोजर उसको देखकर एक कोने में छिप जाता है। थोड़ी देर बाद वहां हेलन भी आती है। एक खिड़की से वो अंदर मुर्गियों को दाना डाल रही होती है। तभी वो ठरकी नौकर खिड़की गिराकर हेलन को खिड़की में बंद कर देता है और पीछे से हेलन का तबला बजाने लग जाता है। हेलन रोजर को देख लेती है और उसकी हेल्प मांगती है। रोजर हेलन की हेल्प करने बाहर जाता है, तब तक वो नौकर अपना काम कर चुका होता है। मूवी का सीन चेंज हो जाता है। अगले सीन में एलिसा का फियांसे रोजर से कहता है कि मेरे जूते गंदे हो गए हैं, इसे साफ कर दो। रोजर ऐसा करने से मना कर देता है। तभी एलिसा के फियांसे को गुस्सा आ जाता है और वो सारी बात रोजर की माँ को बता देता है कि रात को ये आपके रूम में ताका झांकी कर रहा था। उसकी माँ रोजर को तुरंत घर से बाहर जाने को कहती है। रोजर बाहर जाते जाते अपनी अश्लील नॉवल को एलिसा की बुक के साथ एक्सचेंज कर लेता है और छिपकर एलिसा को वो नॉवल पढ़ते हुए देखता है। अब रोजर का मुन्ना बेकाबू हो जाता है। वो मुन्ने को शांत करने के लिए किसी को ढूंढता है। तभी किचन में उसकी मेड उसूला उसको मिलती है। उसूला को वो पीछे से पकड़ लेता है। तभी उसूला डर जाती है और उसके सिर पर प्लेट मार देती है। फिर उसूला को लगता है कि ये तो अपना छोटा चेतन है और वो उसके साथ गपागप के लिए तैयार हो जाती है। तभी अचानक से वहाँ मोटी सी मेड आ जाती है। रोजर छटपटाते सांप के साथ वहां से भाग जाता है। फिर वो मिस बोबिता को देखता है। वो उसके पीछे जाकर बोबिता को पकड़ लेता है और उसके संतरे निचोड़ने लग जाता है। बोबिता भी उसको मना नहीं कर पाती है। तभी वहां डाकिया आ जाता है और जोर से चिल्लाता है कि जर्मनी ने फ्रांस पर आक्रमण कर दिया है, तो गांव के सारे मर्दों को जंग में जाना पड़ेगा। रोजर को ये बात पता चलते ही खुश हो जाता है कि अब घर पे सारी औरतें अकेली रहेगी।
रात को वो देखता है कि सभी मर्द अपनी अपनी औरतों के साथ जंगल में पेलम पेली मचा रहे थे, क्योंकि वहाँ पे ये रिवाज होता है कि जंग में जाने से पहले ये सब लोग करते हैं। अगले दिन रोजर सबसे पहले उसूला को पकड़ता है। उसूला भी रोजर के साथ हमबिस्तर होना चाहती थी, तो दोनों मिलकर सारी रात पलंग तोड़ खुदाई करते हैं। अगले सीन में तालाब के किनारे रोजर और उसकी घर की एक मेड केट को देखते हैं। रोजर पानी से निकलता है और वहीं तालाब के किनारे केट को पानी पानी कर देता है। केट को भी ये सब करके मज़ा आता है। अब रोजर सभी औरतों की लेना चाहता था। वो अपनी मासी मार्गरेट को पकड़ता है और उसको बोलता है कि मुझे पता है कि आप वर्जिन हो। फिर वो उसके साथ चुम्मा चाटी करने लग जाता है। एक्साइटेड होकर मार्गरेट भी थोड़ी देर बाद में इन सब में शामिल हो जाती है और मचक के सारी रात तबला बजवाती है। रात को मेड हेलन हमेशा की तरह उसके कमरे के पास आती है, लेकिन उसका तबला वादक जंग में गया हुआ था, तो वो रोजर के रूम में आ जाती है। रोजर उससे पूछता कि डेली रात को कौन तुम्हारी लेता है। तब हेलन बोलती है कि ये सिर्फ एक राज है। और उसके बाद रोजर हेलन को वहीं पटक कर हमबिस्तर हो जाता है। यहाँ पर दोनों को जन्नत नसीब हो जाती है। अब रोजर का आखिरी निशाना उसकी बहन एलिसा थी। वो एलिसा के पास जाकर उसके खरबूजे दबाने लग जाता है। एलिसा पहले इसका विरोध करती है, लेकिन फिर वो भी मजे लेने लग जाती है। अब रोजर की किस्मत पलट गई थी। डेली उसके रूम में लाइन लगी रहती थी और एक एक करके वो सबके मजे लेता था। एक दिन मजे लेने के बाद एलिसा रोजर से कहती है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है। तभी वो देखते हैं कि एलिसा का फियांसे भी युद्ध से वापस आ जाता है। घर के सारे मर्द जंग खत्म होने की वजह से घर पे वापस आ जाते हैं। रोजर सोचता है कि अब इस बुला से कैसे निपटे। थोड़ी देर बाद उसकी मासी भी आकर कहती है कि वो भी प्रेग्नेंट हो गई है। फिर रोजर एक प्लान बनाता है। वो मेड उसूला से कहकर लाल नेल पेंट मंगवाता है और एलिसा के बेड पर लगा देता है और वो फिर एलिसा को अपने फियोन्से के साथ इंटीमेट होने के लिए कहता है। इसके बाद मासी के पास जाता है और मिस्टर फ्रैंक से शादी करने को कहता है और मासी भी इस बात के लिए मान जाती है। फिर वो उसूला के पास जाकर शादी के लिए प्रपोज करता है और उसूला कहती है कि वो किसी और से प्यार करती है। ऐसा करके एक साथ तीन शादियां हो जाती है। फिर थोड़े दिन बाद हेलन भी रोजर के पास आकर कहती है कि वो भी प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन तुम इसकी टेंशन मत लेना, घर के सभी मर्दों ने मेरे साथ गपागप किया है, मैं किसी का भी नाम लगा दूंगी। अगली सुबह रोजर की छुट्टियां खत्म होने की वजह से वो घर से वापस चला जाता है और यहीं पे मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों देखा होगा कि आपने कैसे ठरकी रोजर एक एक करके सभी घर की औरतों के साथ में गपागप करता है। अगर आपको मूवी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।